नमस्ते। ठंड के मौसम में तिल का सेवन अधिक से अधिक किया जाता है क्योंकि ये स्वभाव से गर्म होता है, इसलिए आज हम तिल को यूज़ करते हुए til halwa बनाने जा रहे हैं। इस हलवे की एक और खासियत यह है कि हम शक्कर की जगह गुड़ का प्रयोग करेंगे, जिससे ये और भी पौष्टिक हो जाए। तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहें। तो आइए देख लेते हैं कि हमें इससे बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। तो सबसे पहले हमने एक कटोरी तिल लिया है जिसको हमने रात भर भिगो दिया था, और आधी कटोरी सूजी ली है, थोड़ा सा सूखा नारियल है जिसको हमने इस तरह से घिस लिया है, थोड़े से नट्स लिए हैं, काजू, बादाम और किशमिश, दो इलायची का पाउडर है, और जितना तिल है उतना ही हमने गुड़ लिया है। आप अगर और थोड़ा मीठा खाना चाहें तो इसकी मात्रा और बढ़ा सकते हैं। चलिए अब हम ये हलवा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रख लेंगे। कढ़ाई जब थोड़ी सी गर्म हो जाए तब इसमें हम करीब दो चम्मच के करीब घी डालेंगे। और सबसे पहले जो हमने आधी कटोरी सूजी ली थी उसे अच्छी तरह से भून लेंगे। इसे हल्की गुलाबी होने तक हमें भूनना है। गैस की फ्लेम मीडियम स्लो पे ही रखें ताकि ये जले नहीं। मंदी मंदी आंच पे इसे हल्का गुलाबी होने तक हम भून लेंगे और इसे लगातार इस तरह से चलाते रहें। इससे पहले भी हमने तिल गुजिया और तिल के लड्डू भी बनाए थे, आशा है आपने जरूर देखे होंगे, और नहीं अगर अब तक नहीं देखे हैं तो आप देखकर जरूर ट्राई कीजिए। तो सर्दी के मौसम में तिल खाना बहुत ही अच्छा माना गया है और बहुत ही सेहतमंद है। तिल में फाइबर अधिक मात्रा में होता है जो पाचन क्रिया को दुरुस्त रखता है और कब्ज भी नहीं होने देता। और सर्दियों में खाई जाने वाली करीब करीब सभी मिठाई में तिल का उपयोग किया जाता है, जैसे कि रेवड़ी, तिलपट्टी, गजक, तिल के लड्डू। इसीलिए आज हम तिल का इस्तेमाल करते हुए एक तिल हलवा बनाने जा रहे हैं। तो इसे हिलाते हिलाते करीब दो मिनट हमें हो गए हैं और ये देखिए इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है, ये हल्का गुलाबी हो गया। अब इस टाइम पे हमने जो ये आ, हमने जो तिल रात भर भिगो के रखी थी उसका पानी निथार कर और इस तरह से हमने मिक्सी में इसे बारीक पीस लिया है और इसे भी अब हम इसमें डाल देंगे और इसके साथ इसको भी हम आ, हल्का गुलाबी होने तक सेक लेंगे। इसे इस तरह से लगातार चलाते रहें, इसे कंटिन्यू हिलाते रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये चिपक जाएगा। तिल की खासियत और एक है, आपको पता है बादाम की तुलना में छः गुना अधिक कैल्शियम होता है, इसलिए तिल बहुत ही सेहतमंद और फायदेमंद चीज़ है। ये त्वचा के लिए, बालों के लिए भी बहुत ही अच्छा है, इसीलिए सर्दी में इसे अधिक से अधिक इसका सेवन किया जाता है। ये देखो, लगातार भूनते भूनते ये बिल्कुल ही अलग अलग हो गया है। करीब तीन चार मिनट भूनने के बाद ये देखिए इस तरह से अच्छा खिला खिला हो गया, मतलब कि ये अच्छी तरह से पक गया है। इसकी सिकाई अच्छी हो गई है, हल्का गुलाबी कलर आ गया है और इस पे जो हमने घी डाला था वो भी चमकने लगा है। अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार गर्म पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा कर कर गर्म पानी इसमें ऐड करते जाएं। पानी मिलाते ही ये देखो एकदम फूल जाता है और जस्ट क्वांटिटी में डबल हो जाता है। पानी सूखने तक इसे अच्छी तरह से हिलाते रहें।
जो गुड़ हमने लिया था उसे इस तरह से हमने बारीक चूरा कर लिया है ताकि ये जल्दी और आसानी से इसमें मिक्स हो जाए। तो अब ये गुड़ हम इसमें डाल देंगे। अब इस गुड़ को इसमें हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने शक्कर की जगह गुड़ का इस्तेमाल किया है ताकि ये और भी पौष्टिक हो जाए। और सर्दियों में तिल और गुड़ खाना तो बहुत ही अच्छा है। इसे हिलाते हिलाते तीन से चार मिनट हो गए हैं। गुड़ पूरी अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया है और आप देख सकते हैं घी भी कढ़ाई से छूट चुका है, पूरा हलवे पे इस तरह से चमक रहा है। तो ये तिल और गुड़ से बना हलवा एकदम तैयार है। अब हम इसे, ये जो हमने ग्रेट किया हुआ नारियल लिया था वो इसमें डाल देंगे। इसे और पौष्टिक बनाने के लिए हम इसका प्रयोग करेंगे। ये पीसी हुई इलायची ये भी इसमें डाल देंगे और जो हमने कुछ किशमिश बादाम लिए थे वो भी इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बनाने में कितना आसान है और कितने कम समय में ये बनकर तैयार हो जाता है। वैसे तो सर्दियों में मूंग की दाल का हलवा, गाजर का हलवा ये सब भी खाया जाता है, लेकिन उसे बनाने में बहुत ही समय लगता है। तो ये बनकर तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तो आप देख सकते हैं कितने कम समय में तिल और गुड़ से बना ये पौष्टिक हलवा एकदम तैयार है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें और सर्दियों में इसका सेवन बहुत ही लाभप्रद है, खासकर बच्चों के लिए, क्योंकि ये बुद्धि का भी विकास करता है। और इस recipe को आप ज़रूर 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 ट्राई करें।